नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। नेशनल दस्तक की लगातार कोशिश है कि आपको मीडिया के बारे में अवेयर किया जाए। आप टेलीविजन तो देखते हैं, लोग कहते हैं कि bjp और आरएसएस का मीडिया मैनेजमेंट है, ये सरकार मीडिया मैनेजमेंट करके चल रही है। आज पूरे देश में एक खबर से कोहराम मचा हुआ है। पूरी दुनिया में लगभग दो अरब मुसलमान रहते हैं जो इस्लाम को मानते हैं। bjp के दो नेताओं की वजह से, नुपुर शर्मा और नवीन कुमार के वजह से पूरी दुनिया में भारत का नाम खराब हुआ है। कतर, कुवैत, ईरान, पूरा जो मिडिल ईस्ट है वो भारत के सामान का बहिष्कार कर रहा है। क्या भारत इन देशों के सामान का बहिष्कार करेगा? कुछ भक्त लोग कह रहे हैं बॉयकॉट कतर एयरवेज। चलिए कतर एयरवेज को बॉयकॉट कर दीजिए, पेट्रोल का बॉयकॉट कीजिए जो मिडिल ईस्ट से आता है, जो रूस से लीजिए तेल, कर सकते हैं। लेकिन सोचिए, बीस करोड़ से भी कम इस देश में hindu हैं और दो अरब से ज्यादा मुसलमान हैं दुनिया में। उस बीस करोड़ हिंदुओं में भी कितना फूट है। एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी, जाति के नाम पर hindu धर्म में कितना अत्याचार है, आरक्षण का विरोध करते हैं। मैं एक लिस्ट लाया उन पत्रकारों का जो इस देश में जातिवाद और धार्मिक दंगा फैला रहे हैं। क्या आप इससे सहमत हैं, असहमत हैं? ये पत्रकार चाहें तो मेरे खिलाफ मानहानि का केस कर सकते हैं, कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन ये इन लोगों ने ऐसी स्थिति कर दी है कि अपने ही देश के नागरिकों को कभी धर्म के नाम पर, कभी जाति के नाम पर हत्याएं होती है और ये लोग नहीं बोलते हैं। ये वो पत्रकार है जिन्होंने सबसे ज्यादा इस देश को धार्मिक उन्माद में ठेला है और यही वो सारे के सारे पत्रकार हैं जो आरक्षण के विरोध में हैं और यही के ही वो सारे पत्रकार हैं जो जाति जनगणना के विरोध में हैं। और इनकी एक जाति है और इसलिए इनको मैं मनुवादी, जातिवादी और ब्राह्मणवादी कहता हूं। तो नाम सुनिए, अंजना ओम कश्यप सबसे ज्यादा hindu मुस्लिम पर डिबेट करती हैं। दूसरा नाम चित्रा त्रिपाठी, दूसरे शॉर्ट्स में देखिए hindu मुस्लिम डिबेट, सबसे ज्यादा खबरें यही चलाती हैं। mandirmasjid hindu मुस्लिम, mandirmasjid hindu मुस्लिम, शेड्यूल कास्ट की हत्या हो जाए दही जम जाता है, आरक्षण पर कोई डिबेट नहीं होगा, बेरोजगारी पर कोई डिबेट नहीं होगा। अमन चोपड़ा, भाई साहब इस आदमी का तो रिकॉर्ड है, मतलब कुछ नहीं कह सकते हैं आप इनको, इनका टाइटल समझिए। रूबिका लियाकत, कल किसी ने कह भी दिया कि आपको पैसा ही नहीं मिलेगा अगर आप, एक पॉलिसी है कि मुस्लिम एंकर्स को आगे रख के मुसलमानों को जलील किया जाए। दूसरा रोमाना खान, तीसरा सईद अंसारी, ये वैसे लोग हैं जो रोज इस तरह के डिबेट करते हैं। उसके बाद सुशांत सिन्हा, इसी के चैनल पर नुपुर शर्मा ने प्रॉफिट साहब का को, को, को के बारे में अभद्र टिप्पणी की थी।
इसी चैनल पर यह सुशांत सिन्हा देश का सबसे ज्यादा जातिवादी और धार्मिक रूप से कट्टर एंकर है। मैं इसके साथ काम भी कर चुका हूं। सबसे ज्यादा मुगलों पर यही डिबेट करता है, मुगलों से यही बदला लेने चला। ये अकबर बाबर से बदला लेगा, आज के आज के मुसलमानों को दोषी ठहराता है। ये ये बेरोजगारी, गरीबी, भुखमरी, पढ़ाई लिखाई, कॉलेज पर बहस नहीं करता है। सुधीर चौधरी नाम ही काफी है, क्या कहा जाए, आप सब जानते हैं। दीपक चौरसिया, मैं फिर कह रहा हूं, सुधीर चौधरी और दीपक चौरसिया, आज कांग्रेस की सरकार आएगी, ये कांग्रेसी हो जाएंगे। नविका कुमार, इन्हीं के प्रोग्राम में सारा कार्यक्रम हुआ था, लोग इन पर भी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। अर्नब गोस्वामी आप सब जानते हैं, और एक नाम तो छूट गया, अमीश देवगन, सबसे ज्यादा मैं सबूत दे रहा हूं हिंदू मुस्लिम का डिबेट कैसे लोगों के जहर भर दिया गया है। न्यूज नेशन के, मतलब मैं तो कह रहा हूं जि, स, जितने एंकर आ रहे हैं ना, उनका सबका टाइटल देखिए, रजत शर्मा, सौरभ शर्मा, ये सब जितने जो सवर्ण समाज के एंकर हैं, घोर जातिवादी, घोर मनुवादी, घोर ब्राह्मणवादी हैं, इक्का दुक्का को छोड़कर। आप कीजिए डिफेमेशन का केस मुझ पर, आपके खिलाफ तथ्य है, आपने कितना ज्यादा टेलीविजन शो किया है। ये राइट राहुल शिवशंकर अंग्रेजी में। इस देश में अगर एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लोग भी बराबर के संख्या में एंकर होते तो खबरें चलती। इनसे पूछिए, पांच लोग कहीं खड़े हो जाएंगे राइट विंग के, 500 कैमरा भेज दिया जाता है। ये वो खबरें करते हैं जो सरकार को सूट करती है, bjp आरएसएस को सूट करती है, वो भले देश को सूट ना करे। इनकी जो खबरें हैं वो देश के हित में नहीं है, वो आरएसएस के हित में है, bjp के हित में है और सरकार के हित में है। और सरकार देश नहीं होता है। आज किसी की सरकार है, कल किसी की सरकार होगी। भारत उससे बड़ा है, संविधान उससे बड़ा है। इसलिए मैं कह रहा हूं, ये लोग कह रहे हैं जाति जनगणना के भी यही विरोधी हैं, कहते हैं कि जाति जनगणना से 500 करोड़ बर्बाद होगा, तो जनगणना क्यों करवाते हो भाई? 13,000 करोड़ का बजट है। तो इस देश में जो जातिवादी हैं, ब्राह्मणवादी हैं, मनुवादी हैं, उनसे सावधान रहने की जरूरत है। इन लोगों ने पूरे देश का नाम खराब किया है और आज भारत को कतर, ईरान, इराक, कुवैत जैसे देशों के सामने सफाई देनी पड़ रही है। ये गलती इन एंकरों का है, देश क्यों सफाई दे? इन एंकरों को माफी मांगनी चाहिए, bjp आरएसएस के कार्यकर्ताओं को माफी मांगनी चाहिए जिन्होंने इस देश को अपमानित करने का, का काम किया है। आपस में लड़ोगे, भाईचारा खत्म करोगे तो दुनिया तो हंसेगी तुम पर। इसलिए मैं कह रहा हूं, इस देश में जाति और धर्म के नाम पर जो भेदभाव है वो खत्म होना चाहिए। हम लोग क्यों बोल रहे हैं, क्यों लड़ रहे हैं? College, university, media, judiciary, bureaucracy और बिजनेस, सबको आने दो। देश तभी महान बनेगा जब सबको बराबर का मौका मिलेगा।
ये है सब के सब फ्रिंज एलिमेंट। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया? क्या इन पत्रकारों का जो मैंने लिस्ट बनाया है, क्या ये जातिवादी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी नहीं है? क्या ये जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर नफरत नहीं फैलाते हैं? क्या ये संविधान विरोधी लोग हैं? क्या ये आरक्षण विरोधी लोग हैं? और क्या इस देश के बहुसंख्यक आबादी के खिलाफ ये लोग काम करते हैं? और क्या ये सरकार के इशारे पर और पार्टी के इशारे पर काम करते हैं? आप लोग की प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है। कुछ नाम छूट गया हो तो आप भी ऐड कीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।